स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं language के बारे में, language का क्या मीनिंग है, characteristics क्या होते हैं और language के क्या फंक्शंस हैं। सो गाइस, ये वीडियो जो है वो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। जो भी आप लोग ctet, uptet या कोई भी स्टेट रिलेटेड टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सभी के लिए ज़रूरी है। और, अ, I hope कि आपको इस वीडियो से, अ, language के बारे में, भाषा के बारे में सभी चीज़ें पता चलेंगी, एक कंसेप्ट आपको पता चलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप मुझे unacademy की learning app पर फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ भी कोर्सेज बनाती हूँ और लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, स्टार्ट करते हैं language के बारे में जानते हैं पहले। सबसे पहले language के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, इंट्रोडक्शन को देख लेते हैं, language क्या होती है, बेसिकली क्या एक कंसेप्ट है पूरे language का, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इन, सबसे पहले ये बात आती है कि एक, अ, जैसे हम ह्यूमन बींग्स जो है, ठीक है, जो मानव जाति है, वो एक ऐसी, अ, हम लोग ऐसे हैं जो सिर्फ अकेले जो है, अ, भाषा के स्किल को यूज़ करते हैं, हमारे अलावा कोई नहीं करता। एक एनिमल है वो भी भाषा का यूज़ नहीं करते हैं, है ना। तो हम जो, हम जो है इसी वजह से, एक भाषा की वजह से ही क्या है, जानवरों से अलग है। अगर हम भाषा का यूज़ ना करें तो हम भी क्या है, उनके जैसे ही हो जाएंगे, एनिमल्स के जैसे हो जाएंगे। तो यहाँ है कि हमारे अंदर एक, एक स्किल है, कॉम्प्लेक्स स्किल है language को यूज़ करने का, ठीक है। और इस language को हम यूज़ कैसे करते हैं, अपने वोकल ऑर्गन्स के थ्रू करते हैं, ठीक है। अपने वोकल्स, वोकल्स के थ्रू हम क्या करते हैं, साउंड्स को, वर्ड्स को, फ्रेजेस और सेंटेंसेस को बोलना सीखते हैं, है ना। हम जो है अपने वोकल्स के थ्रू, यानी कि हमारे वोकल जो पार्ट है हमारी बॉडी में, हम लोग वहाँ से क्या करते हैं, language को बोलते हैं, समझते हैं, फ्रेजेस को बोलते हैं, सेंटेंसेस को बोलते हैं। तो इतने सारे जो स्किल हैं वो एक ह्यूमन बीइंग में ही पाए जाते हैं। उसके बाद है कि जो language है वो ऐसा नहीं है कि, कि एक किसी एक पर्सन ने एक दिन में उस language को बना दिया। किसी भी देश की भाषा हो, चाहे वो कोई भी भाषा हो, ऐसा नहीं है कि वो किसी एक पर्सन ने बनाया या वो एक दिन में बन गई। भाषा को बन, बनाने के लिए एक ह्यूमंस का ग्रुप चाहिए, कम्युनिकेशन होना चाहिए, एक म्यूचुअल जो है म्यूचुअलिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो जो language है वो क्या है, it is mutually created by a group of humans to communicate. बहुत सालों तक जो ह्यूमंस थे उन्होंने आपस में क्या संचार, कम्युनिकेशन के थ्रू भाषा को बनाया, उसको समझे, वर्ड्स को जनरेट किया, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक दिन में बन जाता है language. और language की एक खासियत यह है कि language ऐसा नहीं है कि आपने एक language जो है, भाषा इंग्लिश है या हिंदी है, वो स्टैटिक रहेगा। language जो है वो चेंज होता है, ठीक है। Languages also change and die, grow and expand unlike human.
ठीक है, language जो है वो चेंज भी होता है, डाई भी होता है। ठीक है, जिस तरह से हम ग्रो करते हैं उस तरह से एक भाषा भी क्या होती है, ग्रो होती है, बढ़ती है। मतलब कि आप ये समझें कि भाषा जो है एक ऐसा नहीं है कि एक वर्ड बन गया, काफ़ी सारे नए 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 वर्ड्स जो है वो आप देखेंगे डिक्शनरी में भी नए नए वर्ड्स शामिल होते हैं, नए नए वर्ड्स की खोज अभी भी होती है। और कुछ कुछ ऐसी भाषाएं हैं जिनका अभी कोई यूज़ ही नहीं है, जैसे अ, संस्कृत के संस्कृत पहले लोग बोलते थे, अब कितना कम यूज़ हो गया संस्कृत का। पाली है, प्राकृत भाषा है, इस तरह की जो मगधी है, है ना, अवधी भाषा जो होती थी पहले, ब्रज भाषा होती थी, कितनी सारी लैंग्वेजेस हैं जिन जो अभी कोई यूज़ ही नहीं हम लोग बोलने में नहीं करते हैं। तो language क्या है कि चेंज होती है। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि language जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल हमारी लाइफ में language जो है वो प्ले करता है। हम लोग लर्न करते हैं language को as a means of communication हम यूज़ करते हैं। एक सोशल सिंबल जो है, एक ऐसा language क्या है, सोशल सिंबल है जो हमें बांधे रखता है। मतलब कि एक पूरी की पूरी सोसाइटी एक language से ही बंधी हुई है। अब हम लोग हिंदी भाषी प्रदेश है, हम लोग हिंदी भाषा बोलते हैं, तो ये एक हिंदी भाषा जो है, जो हमारी एक मातृभाषा है, इसी ने क्या कर रखा है, सभी लोगों को आपस में जोड़ रखा है। अभी मैं आप मैं आप आपसे बात कर रही हूँ, मैं आप आपको समझा रही हूँ, तो ये क्या है, एक एक मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन हुआ, तभी आप समझ रहे हैं। एक भाषा ही है जो हमारे बीच में एक कार्य कार्य कर रहा है कम्युनिकेशन का। ओके, उसके बाद है कि एक language का यूज़ करके एक इंसान स्टेटमेंट बना सकता है, कोई फैक्ट को बता सकता है, कोई इन्फॉर्मेशन को बता सकता है। देखो अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन बतानी है, जैसे मैं आपको अभी कोई इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, मैं आपको कोई स्टेटमेंट बता रही हूँ, मैं आपको कोई चीज़ एक्सप्लेन कर रही हूँ, या मैं कोई भी आपसे बात कर रही हूँ, तो वो क्या है, हम लोग किसका यूज़ करेंगे, language का यूज़ करेंगे। तो language जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, एक इंपॉर्टेंट हमारे लाइफ का पार्ट है। अब चलते हैं मीनिंग पे language के। सो गाइस जो language है, language वर्ड जो है ये तो है इंग्लिश का, बट ये डिराइव्ड हुआ है हमारे लैटिन लैटिन वर्ड, ठीक है। तो आप याद रखें कि जो language वर्ड है वो डिराइव्ड कहाँ से हुआ है, लैटिन भाषा से, लैटिन भाषा के लिंग्वी या लिंगुआ से हुआ है, ठीक है। और इस लिंगुआ का मतलब होता है टंग, ठीक है, टंग होता है, और जिसका मतलब ये हुआ कि प्रोड्यूस्ड विद द टंग, ठीक है। अब इसका मीनिंग क्या बनता है कि language means a thing which is produced with a tongue. जो भी हमारे टंग से प्रोड्यूस्ड होते हैं वर्ड, सेंटेंस या कोई भी एक तरह की फीलिंग हम जो है कुछ भी, जिस हम कुछ भी मान सकते हैं इसको, ठीक है। हम कोई फ्रेज बोल रहे हैं, कोई सेंटेंस बोल रहे हैं, कोई वर्ड बोल रहे हैं, तो ये क्या है, हमारा language हुआ, जो भी चीज़ हमारे टंग से निकला हुआ हो। उसके बाद है, अब एक language की डेफिनेशन पे चलते हैं। Language is a set of arbitrary vocal symbols by means of which a social group. देखो language क्या है, एक आर्बिट्रेरी वोकल सिंबल है। अब ये आर्बिट्रेरी वोकल सिंबल्स क्या है, आर्बिट्रेरी का मतलब ये होता है कि हर एक language और उस एक जो एक वर्ड है और उसका जो मीनिंग है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है। कोई भी दो language एक जैसे नहीं होते हैं, ठीक है। और जो language क्या है, ऐसे ही एक वोकल सिंबल्स हैं जो एक सोशल ग्रुप को ऑपरेट करता है, है ना, ऑपरेट कर रहा है ना एक सोशल ग्रुप को, मतलब कि एक समाज है वो किसके, किससे चल रहा है, language से। अगर हम बातचीत ही नहीं करेंगे तो एक समाज भी नहीं चल पाएगा। कम्युनिकेट करने के लिए भी language ज़रूरी है। हमें एक्सप्रेस करने के लिए अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को, डिज़ायर्स को हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, अपने language की ज़रूरत पड़ती है। तो एक डेफिनेशन बन जाती है language की, ठीक है। अब चलते हैं कुछ language के characteristics पे, क्या विशेषताएं हैं language की। सबसे पहले आता है language is learned. Language is learned का मतलब है कि language जो है वो सीखी हुई होती है। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है कि जो जन्म से ही language को सीख करके आया है, है ना। मतलब कि language is not a born activity like crying और वॉकिंग। जैसे हमारी बॉर्न एक्टिविटी होती है कि बच्चा जन्म लेते ही रोने लगता है, बट language ऐसा नहीं है। language क्या है, उसे सीखना पड़ता है। और लर्नर किसके थ्रू सीखेगा, जैसे ही वो जन्म लेके अपने एनवायरनमेंट में आता है तो वो अपने इमिटेशन से, प्रैक्टिस से किसी भी language को सीखता है। हम जिस भी एनवायरनमेंट में रहेंगे वहाँ पे अगर हम किसी भी language की प्रैक्टिस करते हैं, अगर हम उसकी इमिटेशन करते हैं, तो हम उस language को जल्दी से जल्दी क्या करते हैं, सीख जाते हैं। तो पहली characteristics याद रहेगी ना कि language क्या है, वो लर्नड होती है, सीखी हुई होती है। सेकेंड पे चलते हैं। सेकंड आता है हमारा language is acquired behaviour. Language कैसा है, एक्वायर्ड बिहेवियर होता है हमारा, यानी कि हम उसको अर्जित करते हैं, हमारा अर्जित व्यवहार होता है, ठीक है। अब देखो क्या है इसमें कि if a body और man is shifted, sorry, if a baby और man is shifted to another community और cultural group, he और ही और she will acquire the language spoken by that community. मतलब अगर आप किसी भी कम्युनिटी में जाते हैं, एक बेबी है, एक जन्म लिया हुआ बच्चा है, उसको मैंने किसी, कहीं किसी भी देश में मैंने उसको भेज दिया, वहाँ वो रहेगा तो वहीं की भाषा वो सीख जाएगा। तो language क्या है, एक्वायर बिहेवियर होता है, मतलब कि हम उसे अर्जित करते हैं, हम अपने वातावरण में उसको प्राप्त करते हैं। कोई भी इंसान language को जन्म से लेके नहीं आता है, जस्ट लाइक फर्स्ट वाले की तरह ये भी है। ओके, थर्ड वाला आता है कि language is a system. Language क्या है, भाषा एक जो है सिस्टम होती है, एक प्र, एक प्रणाली होती है, ठीक है। language इज सिस्टम है, जैसे एक ह्यूमन बॉडी होती है वैसे ही language का भी एक सिस्टम होता है। हमारे जैसे हमारी बॉडी में कितने सारे सिस्टम है जो अलग-अलग काम करते हैं, ऐसे language भी सिस्टम है जिसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उसका साउंड होता है, उसके वर्ड्स होते हैं और स्ट्रक्चर्स होते हैं, सेंटेंसेस होते हैं language में होते हैं ना। किसी भी भाषा, आप कोई भी भाषा देखिए, हर एक भाषा की जो है लिपि है, हर एक भाषा की जो है, अ, व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, आर्टिकल्स, मतलब जो भी चीज़ें हैं, है ना, एक अलग, हर एक, अ, भाषा का अपना अपना अलग एक लिपि होती है, अपना अपना अलग स्ट्रक्चर होता है।
फोर आता है कि language is vocal. Language क्या है? वोकल है। मतलब कि ये क्या है कि ये हमारे स्पीच पे डिपेंड करता है, है ना। कोई भी भाषा जो है वो हम अपने वोकल से ही स्टार्ट करते हैं, ओके। और उसके बाद हम लर्न करते हैं रीडिंग, राइटिंग, ये चीज़ें क्या है? सेकेंडरी है। सबसे पहले वोकल आता है, है ना। सबसे पहले बच्चा अगर एक इन्वायरमेंट में है तो वो क्या करेगा? सबसे पहले बोलना सीखेगा। तो ये ऑब्जर्व्ड स्पीच होती है। language क्या है हमारी? ऑब्जर्व्ड स्पीच है। पहले हम ऑब्जर्व करते हैं, उसके बाद हम बोलना सीखते हैं, बोलने के बाद ही राइटिंग और रीडिंग आती है, ठीक है। तो language क्या है? It is a vocal. Next आता है फाइव कि language is ever changing, मतलब कि जो भाषा है उसका स्वरूप बदलता रहता है। भाषा के, language के ग्रामर में, वोकेबलरी में, स्ट्रक्चर में, उसके पूरे एक एक तरह के पैटर्न में समय के साथ साथ, टाइम के साथ साथ चेंजेस आते रहते हैं ना। language क्या है? एक फिक्स नहीं होती है। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। Language is for communication. Language किसके लिए होती है? कम्युनिकेशन के लिए होती है। भाई ये तो सीधी सी बात है कि हम अब अगर हमें कोई चीज़ एक्सप्रेस करनी है, हमारे सेल्फ एक्सप्रेशन के लिए, हमारी थिंकिंग के लिए हमें language चाहिए। अगर विदाउट language हम कम्युनिकेशन जो है किसी भी सोशल ग्रुप में हम कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो language जो है वो ज़रूरी है कम्युनिकेशन के लिए। ओके, तो ये सिक्स जो है ये characteristics हो गए। एक बार मैं आपको बता देती हूँ दोबारा से, language क्या है? एक सिस्टम है, वो साउंड का, वर्ड का, स्ट्रक्चर का। language कैसा है? वोकल है, यानी कि सबसे पहले हम अपने वोकल से सीखते हैं। फिर language क्या है? एवर चेंजिंग है, बदलता रहता है भाषा। भाषा ऐसी नहीं है कि स्टैटिक है। language क्या है? कम्युनिकेशन में ज़रूरी है। language क्या है? एक्सप्रेसिव है, यानी कि हम उसको कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं। ओके, अब चलते हैं अगले पे, नेक्स्ट पे। नेक्स्ट कुछ और characteristics हैं, उनको भी देख लेते हैं। Language is unique. Language कैसी है? यूनिक है। हर एक भाषा जो है वो अब एक दूसरे से अलग होती है, है ना। They can not have a sense same set of pattern of structure, sound, grammatical rules और वर्ड्स, ठीक है। जैसे मान लीजिए हिंदी है, हिंदी है या इंग्लिश है, आप हिंदी और इंग्लिश में देखेंगे हिंदी का पैटर्न अलग है, इंग्लिश का पैटर्न अलग है, साउंड अलग होता है, ग्रा, ग्रामर के रूल्स अलग होते हैं हिंदी और इंग्लिश में। तो language क्या है? एक यूनिक है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे ना, यूनिक होती है language. एट आता है language is made of habits. Language किससे बनती है? हमारी हैबिट्स से बनती है, हमारी आदतों से बनती है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि a language is learned by use and not by rules. Language को हम कैसे सीख सकते हैं? language को हम यूज करके सीख सकते हैं, हम उसे रूल्स से नहीं सीख सकते, ठीक है। फिर है learning a language is a process of habit formation. अगर आपको कोई भाषा सीखनी है तो आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ रूल्स के की वजह से नहीं सीख सकते, आपको उसके लिए आपको यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो language क्या है? वो एक हमारी हैबिट का एक जो है परिणाम होती है या एक हमारे हैबिट का एक प्रोडक्ट होती है। नेक्स्ट आता है language is based on cultural experiences, यानी कि हर एक language जो है वो पर्टिकुलर सोसाइटी और उसके कल्चर का ही परिणाम होता है। आप जिस कल्चर में रहेंगे, जैसे हिंदी में हम नमस्ते कहते हैं, इंग्लिश में हम जो है गुड मॉर्निंग कह देंगे, है ना। तो क्या है, हर language की अपनी अपनी एक भाषा होती है जो कि उसके कल्चर और सोसाइटी को प्रेजेंट करती है, है ना। जैसे पंजाबी भाषा है हमारे देश में, गुजराती है, भोजपुरी है और हिंदी है, इंग्लिश भी अब काफ़ी लोग बोलते हैं। तो ये क्या है कि हर एक भाषा एक एक कल्चर को रिप्रेजेंट करती है। तो language is based on cultural experiences. उसके बाद टेन आता है language is arbitrary. Arbitrary का मतलब ये है कि जो वर्ड और मीनिंग जो है वहाँ पे कोई भी रिलेशनशिप नहीं होता है किसी भी language में, ठीक है। आर्बिट्रेरी का मतलब आप ये समझे, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल आप देखें कि भाषा है, ठीक है। अब यही language जो है इसको भाषा हिंदी में कहेंगे, ज़बान उर्दू में कहेंगे और language इंग्लिश में कहेंगे। तो यहाँ पे वर्ड और मीनिंग जो है वो बिल्कुल ही हर भाषा का अलग-अलग होता है। दैट मीन्स कि language क्या है, आर्बिट्रेरी होती है। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं हम। सो गाइज अब अगला हमारा आता है, हमने अभी तक characteristics को देखा, अब हम देखेंगे कि फंक्शंस क्या है, language को क्या काम है, बेसिकली क्या एक language की फंक्शन होता है। ओके, तो सबसे पहले आता है, देखो कुछ फंक्शंस हैं जैसे कि इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन, रिप्रेजेंटेशनल फंक्शन, फिर regulatory function, interaction, imaginative, personal, heuristic, ये सभी फंक्शंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आता है language का इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन। इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन का मतलब होता है कि हम जब किसी चीज़ को, किसी को कोई काम करने के लिए कहते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल कि किसी को आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जैसे please give me a glass of water, मैंने आपसे बोला, तो ये क्या है, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। या मैं बोलूँगी ओपन द डोर, या थ्रो अवे द गार्बेज, या मैं बोलूँगी कि ओपन द विंडो, कुछ भी। तो मैं क्या कर रही हूँ, कमांड कर रही हूँ, मैं कमांड दे रही हूँ आपको। तो language एक ऐसा है कि एक इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन होता है भाषा में, मतलब कि it serve the function of I want. ये क्या दिखाता है, आई वांट, यानी कि आ, आप, आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो आप चाहते हैं कि वो इंसान वो काम करे, है ना। तो एक जो है इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन होता है language का। हम लोग यूज़ करते हैं ना language को कमांड देने के लिए, किसी को रिक्वेस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो language का कार्य क्या हो गया, इंस्ट्रूमेंटल हो गया। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं अगले पे। सो गाइज नेक्स्ट आता है रेगुलेटरी फंक्शन। अब रेगुले-, रेगुलेटरी का मतलब है टू रेगुलेट। रेगुलेट करना मतलब किसी को कंट्रोल करना, चाहे किसी, आप किसी रूल से किसी को कंट्रोल करें, किसी मेथड से किसी को कंट्रोल करें या प्रिंसिपल से। कंट्रोल करने का मतलब है कि आप जो है इस, इस language का जो फंक्शन है रेगुलेटरी, ये क्या करता है कि आप language का यूज़ कर रहे हैं किसी दूसरे के बिहेवियर को कंट्रोल करने में। कोई चीज़ का एडवाइस आप देते हैं किसी को, कोई चीज़ आप सजेस्ट करते हैं, तो वो आपका रेगुलेटरी फंक्शन हुआ language का। जैसे मैं बोलूँ you should take some rest, मैं आपको एडवाइस कर रही हूँ, है ना। मैंने बोला पार्किंग इज नॉट अलाउड, यहाँ पे पार्किंग अलाउड नहीं है, तो मैं आपको रूल बता रही हूँ। या मैं बोलूँ कि you must not take things that don't belong to you, मैं आपको वार्निंग दे रही हूँ कि तुम्हें कोई ऐसी चीज़ नहीं लेनी चाहिए जो आपसे बिलोंग नहीं करती, जो आपकी नहीं है। तो यहाँ पे मैंने आपको एडवाइस दिया, एक मैं आपको रूल समझा रही हूँ, तो that is that is means कि ये क्या रेगुलेटरी फंक्शन है, हम किसी के बिहेवियर को रेगुलेट करने में language का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे language का यूज़ हम कर रहे हैं ना, तो ये क्या हुआ, रेगुलेटरी फंक्शन हुआ। ओके, आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट थर्ड पे चलते हैं, the interaction function. Interaction function का मतलब है कि जब हम आपस में एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं, है ना, मतलब कि हम क्या करते हैं, सेल्फ एंड अदर्स, यानी कि आप अपने आप से और आप, आप दूसरों से किस तरह से आप जो है कनेक्ट होते हो। कॉन्टैक्ट ओरिएंटेड फंक्शन होता है language का। language का कार्य क्या है, आप एक दूसरे से हम लोग क्या करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं। कैसे करेंगे, देखो हम, हम जो है ग्रीटिंग कर सकते हैं किसी को, हम ग्रीट करते हैं ना, good morning, happy Diwali, happy birthday, या मैंने बोला हैप्पी होली, हम एक दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेशंस वगैरह बधाइयाँ देते हैं, तो वो क्या है, ग्रीटिंग देना। सिंपथी देते हैं कि keep, keep patience, keep going on, है ना। या आप अगर मुझे कमेंट करके मेरी वीडियो में बोलेंगे तो ये आप क्या कर रहे हैं, मुझे सिम-, सिंपथी तो नहीं कह सकते, बट आप मुझे एक कॉम्प्लीमेंट देंगे, ठीक है। उसके बाद है ग्रैटिट्यूड है, थैंक यू। तो ये इस तरह के जो ये क्या है, ये language ही तो हम यूज़ कर रहे हैं, तो ये language क्या है, इंटरेक्शन फंक्शन होता है language का। ये क्या करता है, एक दूसरे को जोड़ के रखता है एक सोसाइटी में लोगों को। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। ओके गाइस, तो नेक्स्ट आता है हमारा द पर्सनल फंक्शन। अब language का एक पर्सनल फंक्शन होता है। पर्सनल फंक्शन का मतलब है कि पर्सनल का मतलब है जहाँ पे आपकी खुद की बात हुई, आपके फीलिंग्स की जहाँ बात हो रही है। पर्सनल का मतलब आपका खुद का, ठीक है। तो language हम यूज़ कब करते हैं, अपने आप, अपने आप अपनी, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए कई बार हम language का यूज़ करते हैं, जैसे कि a speech, a poem, expression of love और सॉरो। अगर आपको मान लीजिए आप कोई स्पीच दे रहे हैं, है ना, आप जो है खड़े होकर कोई स्पीच दे रहे हैं तो आप अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं। आप कोई पोएम लिखते हो, आप डायरी लिख रहे हो, वो आपका एक पर्सनल फंक्शन, वो language का कैसा फंक्शन है, पर्सनल फंक्शन है कि आप खुद की फीलिंग्स को जो है एक तरह से क्या कहते हैं उसको कि हम अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ करते हैं। दैट इज़ मीन कि पर्सनल फंक्शन है language का। उसके बाद आता है फाइव द ह्यूरिस्टिक फंक्शन। देखो ह्यूरिस्टिक फंक्शन मतलब, ह्यूरिस्टिक का मतलब क्या होता है यहाँ पे कि लर्नर जो है वो खुद से ही कोई चीज़ को डिस्कवर करता है। ह्यूरिस्टिक का मतलब है कि खुद से कोई चीज़ का डिस्कवर करना। तो language का ह्यूरिस्टिक फंक्शन क्या हुआ फिर, language का ह्यूरिस्टिक फंक्शन ये हुआ कि हम जो है भाषा के थ्रू बहुत सारी चीज़ों को खोज करते हैं, ठीक है। एक बच्चा है वो धीरे धीरे जैसे जैसे language को सीखता है वो इन्वेस्टिगेट करता है, रियलिटी को देखता है, चीज़ों को लर्न करता है, डिस्कवर करता है, है ना। मान लीजिए पहली बार एक बच्चा कोई एप्पल को देख रहा है, उसने पहली बार एक एप्पल को देखा, देन उसको पता चला कि A double P L E apple होता है।
उसने भाषा को सीखा, अब वो बोलना सीखा एप्पल, उसने वर्ड्स को समझा, उसने जो है यहाँ पे शब्दों को देख रहा है, तो ये क्या ह्यूरिस्टिक फंक्शन है। उस, अब उसको पता चला ना कि एप्पल है ये, ऐसे ही वो कितनी सारी चीज़ें हैं जिन जिन जिनकी जिनका हमें नॉलेज होता है, तो ये क्या है, language का एक ह्यूरिस्टिक फंक्शन है। ओके, नेक्स्ट आता है the representational function. Representational function का मतलब है कि कोई चीज़ को रिप्रेजेंट करना, कोई चीज़ को दिखाना, है ना। मतलब दिखाने का मतलब है कि जब आप किसी भी पर्टिकुलर किसी आ, किसी भी चीज़ को आप वर्ड्स के थ्रू डिस्क्राइब करते हो, जैसे कि आप कोई प्रोसेस, अब जैसे मैं आपको समझा रही हूँ ये, तो मैं एक प्रोसेस को समझा रही हूँ, है ना, मैं language के फंक्शन बता रही हूँ आपको, तो ये एक प्रोसेस को समझा रही हूँ। मैं किसी पर्सन के बारे में कोई बात बोलूँ, मैं अगर किसी ऑब्जेक्ट के बारे में कोई बात बोलूँ, किसी की क्वालिटी को बोलूँ कि वो बहुत अच्छा है, कोई स्टेट बोलूँ कि भाई मेरे अंदर क्या चल रहा है, रिलेशंस को बोलूँ, तो हम क्या करते हैं, ये सभी चीज़ों के बारे में किसी भी चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए हम भाषा का यूज़ करते हैं। तो ये कैसा फंक्शन हुआ भाषा का, रिप्रेजेंटेशनल फंक्शन हुआ। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा लास्ट है the imaginative function. Imaginative function होता है भाषा का, यानी कि हम भाषा के थ्रू, language के थ्रू इमेजिन कर सकते हैं, है ना। इमेजिन करने का मतलब है कि हमारे माइंड में language के थ्रू हम अपनी एक इमेजिनेशन को बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि आ, इसका एक एग्जाम्पल अगर मैं दूँ कि जैसे एक टीचर जो है क्लासरूम में किसी भी पोयम को पढ़ाती है, ठीक है, मान लीजिए वो एक पोयम पढ़ा रही है, रेन पे पढ़ा रही है, या उसने एक फ्लावर पे उसने एक पोयम पढ़ाया, कोई भी पोयम वो पढ़ा रही है, नेचर पे कोई पोयम पढ़ा रही है, तो वो जैसे ही टीचर क्लासरूम में पोयम को पढ़ाती है तो बच्चे क्या करते हैं, उनके अंदर इमेजिनेशन पावर डेवलप होती है। तो language के थ्रू ही क्या हुई, बच्चे के अंदर इमेजिनेशन हुई। टीचर बोल रहा है, language का यूज़ कर रहा है, इंग्लिश में या हिंदी में, किसी भी भाषा में वो जो है पोइट्री को बता रहा है, कोई कहानी को बता रहा है, तो क्या होता है वहाँ पे बच्चा इमेजिन करता है। तो ऐसे ही हम भी हैं, भाषा के थ्रू हम इमेजिन करते हैं। ओके, सो गाइज ये थे कुछ language के characteristics, कुछ फंक्शंस। आई होप आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट में ज़रूर बताएं, मुझे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है आपके एक कमेंट से। और uh, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अगली वीडियो में। Thank you.